पिछले वीडियो में जो है हम लोग क्वेश्चन नंबर 25 तक जो है हम लोग का हो गया था। अब इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 26 से, से जो है स्टार्ट कर रहे हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को। अगर आप पिछला वीडियो नहीं देखे हैं TDC part one botany honours Paper-1 का जो BiharUniversity की तरफ से मॉडल पेपर जारी हुआ है उसका सॉल्यूशन का जो है सीरीज चल रहा है, तो उसका लिंक जो है पिछला वीडियो का 26 से पहले वाला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। वहाँ से जाकर के आप लोग पहले जो है, उस क्वेश्चन नंबर 26 से पहले वाले जितने सारे ऑब्जेक्टिव है उसका वीडियो देखिए, उसके बाद जो है इस वीडियो को देखेंगे। उसका लिंक मैं इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अब यहाँ से हम लोग क्वेश्चन नंबर 26 से कंटिन्यू कर रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर 26 है कि which of the following divides inter intracellular, ध्यान देंगे, पूछ रहा है कि which of the following divides intracellular space into two compartments. Option number A है Golgi body, option number B है पेरोक्सिसोम, ऑप्शन नंबर सी है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और ऑप्शन नंबर डी है न्यूक्लियस। तो क्वेश्चन नंबर 26 का करेक्ट ऑप्शन सी नंबर होगा जो कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 27 और इसमें बोला है कि which of the following cell structure is named after its discover. Option number A है लाइसोसोम, ऑप्शन नंबर बी है माइटोकॉन्ड्रिया, ऑप्शन नंबर सी है गोल्जी बॉडी और ऑप्शन नंबर डी है सीलियम। तो ये जो सेल स्ट्रक्चर होता है हम लोग का, उसमें जो है गोल्जी बॉडी जो है, गोल्जी नामक एक साइंटिस्ट ने जो है इसको डिस्कवर किया था, तो इसीलिए जो है इसका नाम गोल्जी बॉडी पड़ा। बाकी सब तो जो है लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, सीलियम जो है ये अदर्स है। तो जो साइंटिस्ट के नेम पर पड़ा, पड़ा जो है इसको डिस्कवर किए उसी के नाम पर जो है गोल्जी बॉडी पड़ा। तो क्वेश्चन नंबर 25 सेवन का करेक्ट ऑप्शन सी नंबर होगा जो कि गोल्जी बॉडी होगा। अब नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन नंबर 28 को देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 28 बोल रहा है कि which of the following is not included in the endomembrane system. Option number यहाँ पर है राइबोसोम, नेक्स्ट है बी नंबर है हम लोग का राइबोसोम के बाद जो है वह है कि पेरोक्सिसोम, उसके बाद है सेंट्रोजोम, उसके बाद है गोल्जी बॉडी। तो राइबोसोम, पेरोक्सिसोम और जो सेंट्रोजोम होता है ये सारे के सारे जो है इंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में जो है नॉट इंक्लूड रहते हैं। और जो ई आर होता है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, उसमें जो है जो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है उसमें क्या आता है, गोल्जी बॉडी आता है, लाइसोसोम आते हैं और क्या आता है, वैक्यूल आता है। तो इसको आप लोग याद रखिएगा। ये हमारे इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होता है उसमें जो है गोल्जी बॉडी, लाइसोसोम और वैक्यूल्स आते हैं। यहाँ पर जो है इसका करेक्ट ऑप्शन होगा क्वेश्चन नंबर 28 का option number C, 1 2 3। Next अब हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, और क्वेश्चन नंबर 29 में बोला है कि which of the following is not surrounded by a membrane. Option number A है सेंट्रियोल, सॉरी यहाँ पर सेंट्रियोल, राइबोसोम, न्यूक्लियोलस और पेरोक्सिसोम जो है दिया है। तो ध्यान देंगे जो हमारा सेंट्रियोल होता है, राइबोसोम होता है और न्यूक्लियोलस होता है, ये सब के बाहर जो है क्या नहीं रहता है, तो मेम्ब्रेन नहीं रहता है, not surrounded by a membrane. तो क्वेश्चन नंबर 29 का करेक्ट ऑप्शन सी नंबर होगा जो कि, अ, 1 2 3 होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 30 और इसमें बोला है कि disc shaped, uh, flattened sac like structures present in Golgi body are called. Option number A है क्रिस्टी, ऑप्शन नंबर बी है थैलेक्वाइड, ऑप्शन नंबर सी है लैमेला और ऑप्शन नंबर डी है सिस्टर्नी। तो क्वेश्चन नंबर 30 का करेक्ट ऑप्शन डी नंबर होगा जो कि सिस्टर्नी होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 31 और इसमें बोला है कि चूज द करेक्ट स्टेटमेंट, इसमें से जो है करेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है। तो ऑप्शन नंबर ए है cis face of the Golgi body is concave and called forming face, ये तो गलत है। Cis face of Golgi body is concave and called maturing face, ये भी गलत है। Cis phase, face of the Golgi body is convex and called forming face, यह जो है करेक्ट है, ये तो गलत है। Cis face of the Golgi body is convex and called maturing face, ये गलत है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 31 का करेक्ट ऑप्शन सी नंबर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 32 और इसमें बोला है कि चूज द करेक्ट स्टेटमेंट और बोला है कि ऑप्शन नंबर ए में कि trans face of the Golgi body is concave and called forming face. Option number B है, अ, trans face of the Golgi body is concave and called maturing face. तो क्वेश्चन नंबर 32 का करेक्ट ऑप्शन बी नंबर होगा जो कि trans face of the Golgi body is concave and called maturing face होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33। तो क्वेश्चन नंबर 33 जो है इसमें बोल रहा है कि who made the statement omnis cellula e cellula. तो इसको सभी लोग जानते हैं, विर्चो, ये तो ऊपर भी हम लोग को मिला था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 34 और इसमें बोल रहा है कि ये protein is, uh, synthesized to be transported outside the cell and is glycosylated before transport, which of the following organelles will be involved in the entire process. इसका करेक्ट ऑप्शन जो होगा वह ए नंबर होगा, endoplasmic reticulum, Golgi body. Next है क्वेश्चन नंबर 35 और इसमें बोला है कि which of the following organelles is rich in hydrolytic enzymes. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा क्वेश्चन नंबर 35 का वह जो है ऑप्शन नंबर डी होगा, लाइसोसोम होगा। इसके पास जो है हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स होता है, इसीलिए लाइसोसोम को जो है सुसाइडल बैग बोलते हैं, आत्महत्या की थैली बोला जाता है, क्योंकि यह जो होता है लाइसोसोम, आ, यह अपने से जो है खुद को जो है डाइजेस्ट कर लेता है हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स के थ्रू। तो याद रखना है क्वेश्चन नंबर 35 में पूछा गया था कि organelles in rich in hydrolytic enzymes, तो वह लाइसोसोम में जो है ज़्यादा अमाउंट में हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स जो है पाया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 36 और इसमें बोला है कि the term tonoplast is used for the membrane surrounding the, option number A है पेरोक्सिसोम, ऑप्शन नंबर बी है पेरोक्सिसोम, दो दो ऑप्शन दे दिया है, ऑप्शन नंबर सी है वैक्यूल और ऑप्शन नंबर डी है वैक्यूल। तो इसका correct option question number 36 का वैक्यूल होगा, तो ऑप्शन नंबर सी में वैक्यूल है, ऑप्शन नंबर डी में वैक्यूल, तो दोनों करेक्ट होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 37 और इसमें बोला है कि what is true about lysosomes. तो लाइसोसोम्स जो होता है they are formed by the Golgi body, they are formed by E R, ये तो नहीं होगा, they have hydrolytic enzymes active at pH, acidic pH, तो इसका ऑप्शन 1 और 3। डी एस 4 नंबर में बोला है कि they have hydrolytic enzymes active at alkaline, uh, pH, तो ये तो होगा नहीं। तो क्वेश्चन नंबर, uh, जो 37 है इसका करेक्ट ऑप्शन डी नंबर होगा 1 एंड 3, ठीक है। नेक्स्ट अब हम लोग क्वेश्चन नंबर, अ, 38 को देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 38 है कि electron transport system is located in, इसका करेक्ट ऑप्शन बी नंबर होगा जो कि इनर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39 और इसमें बोला है कि चूज द करेक्ट स्टेटमेंट। तो mitochondria surrounded by a double membrane, ये तो गलत है, सॉरी ये तो सही है, डबल मेम्ब्रेन होता है। ऑप्शन नंबर 2 है mitochondria surrounded by a single membrane, ये गलत है। The number of mitochondria varies in cell with this physiological state, ये सही है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो है और 4 में है कि, अ, mitochondria are usually, uh, sausage shaped और सिलिंड्रिकल, ये भी सही है। तो 1 3 4, 1 3 4 है ऑप्शन नंबर डी में, तो करेक्ट होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 40 और इसमें बोला है कि चूज द करेक्ट स्टेटमेंट। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर 2 जो है एक करेक्ट होगा और ऑप्शन नंबर 4 एक करेक्ट है। तो क्वेश्चन नंबर 40 का करेक्ट ऑप्शन जो है डी नंबर होगा 2 एंड 4, क्योंकि इससे पूछा था कि, अ, कौन सा करेक्ट है। तो सी-, जो क्रिस्टी होता है increase the surface area of the inner membrane of the mitochondria होता है और the mitochondria increase in number by the division of existing my-, uh, mitochondria, ये दोनों सही है, दोनों जो है ये करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 41 और इसमें बोला है कि which of the following ribosome is present in mitochondria. तो जो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया होता है तो माइटोकॉन्ड्रिया में जो है कौन सा राइबोसोम पाया जाता है बताना है। तो इसमें जो है माइटोकॉन्ड्रिया में सेवेंटी एस टाइप का जो है यह राइबोसोम प्रेजेंट रहता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 42, इसमें बोला है कि चूज द करेक्ट स्टेटमेंट। तो ऑप्शन नंबर ए है mitochondria have a single circular DNA molecule, ये करेक्ट है। सिंगल लीनियर ये तो करेक्ट नहीं है, ये भी करेक्ट नहीं है और ये भी करेक्ट नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर 42 का करेक्ट ऑप्शन ए नंबर होगा, जो कि mitochondria have a single circular DNA molecule होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 43 और इसमें बोला है कि which of the following structure is associated with the power house of the cell. तो सभी लोग जानते हैं कि जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है उसमें एक विशेष स्ट्रक्चर होता है जिसको क्रिस्टी बोला जाता है। तो इसको जो है power house of the cell जो है वह बोला जाता है। Which of the, uh, following structure is associated with the power house of the cell, वह होगा क्रिस्टी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 44 और इसमें बोला है कि which of the following is the site of aerobic respiration in a cell. इसका करेक्ट ऑप्शन ए नंबर होगा माइटोकॉन्ड्रिया होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 45 और इसमें बोला है कि which of the following is the power house of a cell. इसका करेक्ट ऑप्शन ए नंबर होगा माइटोकॉन्ड्रिया होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 46 और इसमें बोला है कि which is the right combination for mitochondria. इसका करेक्ट ऑप्शन ए नंबर होगा circular DNA 70 S ribosome. Next है क्वेश्चन नंबर 47 और इसमें बोला है कि which of the following is a colourless plastid. तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो है, अ, सी नंबर होगा ल्यूकोप्लास्ट, क्योंकि ल्यूकोप्लास्ट जो होता है यह कलरलेस प्लास्टिड होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 48 और इसमें बोला है कि which of the following plastid stores protein. तो जो हमारा एलोरोप्लास्ट होता है यह क्या करता है, यह जो होता है इसमें प्रोटीन को स्टोर, स्टोर्स जो है करने का काम करता है प्लास्टिड्स, जिसका नाम है एलोरोप्लास्ट। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 49 और इसमें बोला है कि which of the following plastids stores oil and fat. तो एमाइलोप्लास्ट जो है इसका करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए। एमाइलोप्लास्ट जो होता है यह ऑयल एंड फैट को जो है स्टोर्स करता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 51 और इसमें बोला है कि which of the following is surrounded by a double membrane. तो माइटोकॉन्ड्रिया के बाहर भी, अ, डबल मेम्ब्रेन होता है।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है which of the following plastid store starch, तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो है एमाइलोप्लास्ट होना चाहिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 51 और इसमें बोला है कि which of the following is surrounded by a double membrane, तो माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट और न्यूक्लियस ये सारे के सारे जो है डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनल्स हैं। तो ये हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट और न्यूक्लियस, इसका करेक्ट ऑप्शन डी नंबर होगा, ऑल होगा। ठीक है, तो इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 51 तक जो है हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को जान गए और उसके सॉल्यूशन को जान गए हैं। अगर आप इसका पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जा कर के पिछला वीडियो जो है देख लेंगे। एंड अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड बेल आइकन को प्रेस करिए और अपने दोस्तों में इसे शेयर करिए ताकि उनका भी जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है लाभ हो सके। इस चैनल पर आपको B Sc.Botany एंड जूलॉजी दोनों का कंप्लीट स्टडी जो है इस चैनल पर आपको मिलेगा। ठीक है, तो आप लोग प्लेलिस्ट भी चेक करेंगे, वहाँ पर बहुत सारे वीडियो जो है B Sc.Botany एंड जूलॉजी से रिलेटेड अपलोडेड है, वहाँ से देख करके जो है आप लोग अपने एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन में हेल्प लेंगे। काफ़ी हेल्पफुल जो है वीडियोज वहाँ पर अवेलेबल मिलेंगे आपको। प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करेंगे और वीडियोज को वहाँ से जा करके ज़रूर आप लोग देखेंगे, वो आपके लिए जो है काफ़ी हेल्पफुल होगा। ठीक है, अगर आपको किसी भी प्रकार का डाउट है आ, किसी भी क्वेश्चंस को लेकर के, किसी भी कैरीज को लेकर के, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जो है कमेंट ज़रूर करेंगे, आपके कमेंट का हमें इंतज़ार रहता है। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 52 से कंटिन्यू करेंगे। Thanks for watching this video. फिर मिलते हैं हम लोग अगले नेक्स्ट वीडियो में।